Hello friends, welcome to my YouTube channel study board plus with Prashant. Friends, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं Types of Lovejoy Coupling, या फिर इसको हम बोलते हैं types of jaw coupling. Friend, basically जो जॉ जॉ कपलिंग होती है और लवजॉय क्या है, उसकी कंपनी का नाम होता है जो जॉ कपलिंग मैन्युफैक्चर करती है। तो इस video में हम जानेंगे कितने टाइप्स की जॉ कपलिंग होती हैं जो लवजॉय कंपनी लवजॉय मैन्युफैक्चर करती है। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं दिखाता हूँ, इससे पहले भी मैं एक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ जॉ कपलिंग के ऊपर, जिसमें मैंने आपको समझाया था ये सबसे ज़्यादा स्टैंडर्ड साइज की coupling, that is L coupling. कौन सी कपलिंग है ये? L type coupling. तो डिटेल में मैंने इसके बारे में समझाया था कि जो नंबर्स होते हैं एल एक सौ दस या फिर एक सौ पचास का क्या मतलब होता है, कपलिंग हम क्यों, क्यों यूज़ करते हैं, और Lovejoy Coupling के मैंने एप्लीकेशन भी बताए थे। तो इस वीडियो को मैंने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है फ्रेंड्स, वहाँ से आप इसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। लेकिन आज की जो वीडियो होगी फ्रेंड्स, <clears throat> उसमें हम देखेंगे जॉ कपलिंग कितने टाइप्स की होती हैं। जैसे कि स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं, ये पांच टाइप की होती हैं बेसिकली। इस वीडियो को बनाने के पीछे एक मोटिव और भी था फ्रेंड्स। जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, शंकर, शंकर नाम के बंदे ने मुझे कमेंट किया था और उसमें उन्होंने पूछा था, अच्छा क्वेश्चन था उनका, related with R R S type coupling के ऊपर उनका क्वेश्चन था, और उस क्वेश्चन को भी हम कवर करेंगे लास्ट में। चलिए फ्रेंड, सबसे पहले हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं about types of Lovejoy coupling. सबसे पहला टाइप होता है friend L type. L type कौन सा है? यही जो मैंने आपको पहले स्क्रीन पे दिखाया था। ये सबसे ज्यादा स्टैंडर्ड टाइप की होती है, standard jaw coupling, S T A N T A R D, standard jaw coupling. Friend, इस एल टाइप कपलिंग की अगर मैं बात करूं, बहुत ज्यादा वर्सेटाइल है और काफी सारे बोर साइजेस के अंदर ये अवेलेबल होती है। अगर मैं थोड़ा इसके टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस की बात करूं, जो इसका मैक्सिमम बोर साइज होता है, मैक्सिमम बोर साइज वो आप जानते ही हैं, जो कपलिंग है इसके ऊपर जो बोर आएगा, तो मैक्सिमम बोर कितना हो सकता है अपना एल टाइप कपलिंग में, वो रहता है आपका 2.875 इंचेस। अगर इसे एम एम में बताऊं मैं आपको, 73 एम एम तक आप मैक्सिमम बोर कर सकते हो एल टाइप जॉ कपलिंग्स के अंदर। मैक्सिमम टॉर्क, मैक्सिमम टॉर्क की अगर हम बात करें एल टाइप के लिए, तो ये रहता है 1412 न्यूटन मीटर। ये मैं खुद नहीं बता रहा हूं फ्रेंड, ये स्टैंडर्ड हैं जो कि कंपनी की तरफ से दिए गए हैं, जो लवजॉय कंपनी ने ही अपने जो पैम्पलेट होता है उसमें लिखे हुए हैं। तो कितना मैक्सिमम टॉर्क होता है इसका, 1412 न्यूटन मीटर। चलिए फ्रेंड, अब हम बात करते हैं AL type coupling. AL से ही आप समझ रहे हो क्या स्टैंड करता है, aluminium, A L U M I N I U M, Aluminium type jaw coupling. तो एल्यूमिनियम टाइप जो Jaw Coupling होती है फ्रेंड, इसमें बेसिक कुछ ऐसा डिफरेंस नहीं होता है। ये भी सेम जो स्टैंडर्ड एल टाइप कपलिंग मैंने आपको दिखाई थी पहले, उसी ऐसी होती हैं। बस क्या डिफरेंस आ रहा है, इसकी जो बॉडी होती है ये एल्यूमिनियम से बनी होती है। एल्यूमिनियम से बनाने का आपके एप्लीकेशन के ऊपर डिपेंड करते हैं। पहला बेनिफिट क्या है, ये लाइट वेट होगी। दूसरा, रेजिस्टेंस फ्री होती है एल्यूमिनियम टाइप जो कपलिंग होती है। जहां भी आपके एप्लीकेशन, जहां पे पानी के पंप को आप कनेक्ट कर रहे हो किसी दूसरी चीज से, उस कंडीशन में क्या है, रस्टिंग की प्रॉब्लम आ सकती है। लेकिन अगर वहां पे आप एल्यूमिनियम टाइप यूज करोगे तो कोरोजन फ्री रहेगी, रस्टिंग नहीं होगी। अब इसके भी मैं टेक्निकल स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ थोड़ा कि कितने मैक्सिमम बोर आप रख सकते हो। तो मैक्सिमम बोर रहता है इसमें इसका 1.875 इंचेस। अगर एम एम में बताऊं मैं इसको 48 एम एम तक आप इसमें मैक्सिमम बोर कर सकते हो। और जो मैक्सिमम टॉर्क लिमिट रहती है इसमें वो रहती है 256 newton metre maximum torque aluminium type coupling झेल सकती हैं। उसके बाद हम बात करते हैं third type coupling, that is S S type. S S से आप समझ रहे हो stainless steel, stainless steel jaw coupling. तो ये भी सेम ही फ्रेंड एल टाइप की होती हैं, जैसे एल टाइप होता है। बस बेसिक डिफरेंस क्या हो रहा है इसके अंदर, जो आपकी जो बॉडी होती है वो किससे बनी होती है, स्टेनलेस स्टील से। तो इसके भी अपने कुछ एप्लीकेशंस हैं। अगर मैं बात करूं मैक्सिमम बोर की, तो इसमें भी 1.875 इंचेस तक आप मैक्सिमम बोर कर सकते हो, या फिर 48 एम एम तक। अगर बात करें हम इसकी टॉर्क कैपेसिटी की, तो एल्यूमिनियम टाइप से इसकी टॉर्क की स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है। मैक्सिमम टॉर्क कहाँ तक झेल सकती है ये एस एस टाइप, ये होता है इसका 419 न्यूटन मीटर। ये भी अपने एप्लीकेशंस होते हैं फ्रेंड, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कहाँ पे इन कपलिंग को यूज करना चाहते हैं। <clears throat> चलिए फ्रेंड, फिर हम बात करते हैं fourth type, that is S W type coupling. ये थोड़ा डिफरेंट टाइप की कपलिंग होती है और बहुत ज़्यादा स्पेशल टाइप बोल सकते हैं हम इसे। स्पेशल क्या होता है, इसमें कुछ स्पेशल नहीं है, इसको पहले बताता हूँ। रेडियली रिमूवेबल इलास्टोमर, इलास्टोमर, इलास्टोमर मतलब क्या होता है, spider, S P I D E R. रुकिए मैं आपको इसकी इमेज दिखाता हूँ स्पाइडर किस टाइप्स के होते हैं। नॉर्मल कपलिंग होती हैं, एल टाइप हो या फिर एल्यूमिनियम टाइप हो या एस एस टाइप हो, उसमें इस तरह का स्पाइडर यूज करते हैं हम। क्या होगा, जो इस ये इमेज आपने देखी थी, एक कपलिंग का पोर्शन ये है ऊपर, एक ये है, और ये जो आप देख पा रहे हैं ये ये स्पाइडर कनेक्टेड है। स्पाइडर क्यों लगाते हैं हम? ताकि मेटल टू मेटल कॉन्टेक्ट को बचा सकें। अगर स्पाइडर नहीं लगाएंगे तो कपलिंग तो चलेगी, लेकिन ये दोनों मेटल आपस में टकराएंगे और जल्दी डैमेज हो जाएगी। उससे बचाने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? स्पाइडर का। लेकिन फ्रेंड जो अब कौन सी बात कर रहे हैं हम, S W type coupling. S W type में क्या होता है फ्रेंड, जो आपका स्पाइडर होता है, अभी तक सर्कुलर स्पाइडर थे, लेकिन इसमें क्या होता है, रेडियल स्पाइडर रहता है। ये ऐसे इस तरह से रहता है फ्रेंड, जैसे ये देख पा रहे हो ये वाला स्पाइडर ऐसे लंबा रहता है और उसके अंदर ऐसे जो बने होते हैं। तो इसको हम क्या करते हैं, इस कपलिंग के ऊपर चढ़ा देते हैं और ऊपर से इस कवर रिंग से लॉक कर देते हैं। इसका क्या बेनिफिट होता है फ्रेंड, कई एप्लीकेशंस होते हैं आपके। मान लीजिए मैं एप्लीकेशन आपको बताता हूँ, पावर पैक मान लीजिए, ये कोई पावर पैक है और यहाँ पे ऊपर मोटर कनेक्टेड है, वर्टिकल पोजीशन में कनेक्टेड है, और ये नीचे पंप है फ्रेंड। पंप और मोटर को आपको कनेक्ट करना है, यहाँ पे आपने कपलिंग लगा दी है। उस कंडीशन में क्या होगा फ्रेंड, अब अगर कोई डैमेज हो गया तो या तो आपको पूरा पावर पैक खोलना पड़ेगा, मोटर हटानी पड़ेगी, टाइम लगेगा अगर आप ऐसी टाइप की कपलिंग यूज़ करोगे। लेकिन अगर आप एस डब्ल्यू टाइप यूज़ करोगे तो साइड में से ही जहाँ से आप ऑयल डालते हैं पावर पैक में, वहीं से ही आप खोल के सीधे डायरेक्टली स्पाइडर को चेंज कर सकते हो। तो ये इस तरह के एप्लीकेशन में यूजफुल होती है। कौन सी type? S W type coupling. कुछ नहीं है इसमें, सेम ही है वो भी, लेकिन इसमें क्या हम यूज़ कर रहे हैं, जो स्पाइडर है आपका वो कौन सा टाइप का है, रेडियल टाइप का है। अभी तक सर्कुलर टाइप स्पाइडर यूज कर रहे थे हम। चलिए फ्रेंड सबसे लास्ट देखते हैं R R S type jaw coupling. तो सबसे पहले दिखाता हूं फ्रेंड ये कपलिंग किस तरह की होती है। जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, R R S type jaw coupling, ये इमेज है इसकी। तो इसके मैं पार्ट्स को डिटेल में बताऊंगा और साथ में हम क्वेश्चन भी देखेंगे, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कमेंट्स में मुझसे शंकर ने पूछा था उसके ऊपर भी मैं डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले मैं इसके टेक्निकल स्पेसिफिकेशन लिख देता हूं, फिर हम डिस्कस करेंगे इसके पार्ट्स को और कैसे इसे इंस्टॉल करते हैं, साथ ही क्वेश्चन पे फोकस करेंगे। जो आर आर एस टाइप है फ्रेंड, <clears throat> इसके अंदर भी radial removable elastomer spider use करते हैं हम। अब ये कितने साइजेस में अवेलेबल रहती हैं, आर आर एस नाइन्टी से लेके आर आर एस टू ट्वेंटी फाइव। उसके अलावा इसकी मैक्सिमम बोर की बात करूं मैं, मैक्सिमम बोर रहता है इसमें one point eight seven five inches, that is forty eight M M, जो कि एल्यूमिनियम और एस एस में भी हमें मिल रहा था। टॉर्क की कैपेसिटी भी इसकी सेम रहती है फोर वन नाइन न्यूटन मीटर। चलिए फ्रेंड अब हम देखते हैं क्या क्या पार्ट्स होते हैं। अभी तक मैंने आपको ये दिखाया था, इसमें इस तरह से फिट करते हैं। ये मान लीजिए आपकी मोटर की शाफ्ट है, ये पंप की शाफ्ट है। तो उसके पार्ट्स कौन कौन से हैं फ्रेंड, ये देखिए आप डिटेल में। सबसे पहले तो एक स्पेसर होता है, ये बीच वाला आप देख सकते हैं, ये जो कनेक्टेड पार्ट है इसको हम बोलते हैं स्पेसर। ये स्पाइडर हैं, कौन से वाले, रेडियल वाले जो मैंने दिखाए थे इसके। ये दोनों जो हैं, एक जो ये है, एक जो ये है। एक को हम कपलिंग की शाफ्ट पे कनेक्ट कर देंगे, सॉरी मोटर की शाफ्ट पे, दूसरे को पंप की शाफ्ट पे कनेक्ट कर देंगे। ये रिंग है, एंड रिंग, जो इसके ऊपर रहती है और स्पाइडर को लॉक करती है। इस तरह से हम इसको इंस्टॉल करते हैं। चलिए फ्रेंड हम क्वेश्चन देखते हैं। जो क्वेश्चन में उन्होंने पूछा था मुझसे, उनका कहना था ये आर आर एस दो सौ पच्चीस स्लैश वन फोर्टी इस तरह से कपलिंग रहती है, तो इसमें वन फोर्टी क्या रिप्रेजेंट करता है। डियर फ्रेंड, वन फोर्टी का जो <clears throat> रिप्रेजेंटेशन है ये आपका शो करता है जो आपका स्पेशर है बीच में, इसकी लेंथ कितनी है। तो वन फोर्टी क्या दिखा रहा है, स्पेशल लेंथ। कई कपलिंग होती है वन एट्टी होती है उसमें, दो सौ पच्चीस स्लैश वन एट्टी, तो वन एट्टी क्या होगा, उसका स्पेशर की लेंथ। साथ में उन्होंने यही पूछा था कि अगर हम स्पेशर की जो गैप होता है उसको कम ज़्यादा करेंगे उससे प्रॉब्लम आती है। जी हाँ फ्रेंड, उससे प्रॉब्लम आती है। प्रॉब्लम क्या होगी फ्रेंड, अगर आप गैप ज़्यादा कर दोगे तो जो स्पाइडर होगा आपका, ये इलास्टोमर वाला, ये मूवमेंट करने लगेगा, फ्रीली मूवमेंट करेगा, जिसके कारण ये जल्दी डैमेज हो जाएगा। तो जो स्पेस होता है इसको स्पेसर के साथ ही हम कनेक्ट करते हैं। जैसे ये हमारा मान लीजिए स्पेसर है और साथ में यहाँ पे जो है, एक दूसरा जो यहाँ पर है, बीच में हम डाल देंगे स्पाइडर को और ऊपर से हम इसे टाइट कर देंगे। और ये किससे कनेक्ट हो जाएगा, शाफ्ट से। इस तरह से फ्रेंड इंस्टॉल करते हैं हम R R S type jaw coupling को। तो फ्रेंड मोस्टली मैंने सभी पार्ट्स जो टाइप्स हैं Jaw Coupling के मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं। इसके बाद भी अगर आपका कोई भी डाउट बचता है किसी भी पार्ट से या किसी भी टाइप से, तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइए, मैं उसको दूर करने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो फ्रेंड लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए and please don't forget to subscribe my channel. Thank you.